वेलकम टू मधुमाज किचन आज मैं बनाने वाली हूं पानी पूरी की रेसिपी तो इसके लिए पानी बनाने के लिए जो भी चाहिए होगा पूरी ना पानी पूरी मसाला नीम्बू ब्लैक सॉल्ट काला नमक हरी बेच सफेद नमक अभी में मिक्सी में इसका पेस्ट बनाने वाली हूं तो पूदीना के पत्ते को मिक्सी के जार में डालिए और हरी मिच जो भी आपको स्वादर नुसार चाहिए होगा ज्यादा तीखा कम तीखा विससाब से आप अपने इससाब से डाल सकते हैं नमक भी आप मैंने डाला उसमें मैं पूरा एक पैकेट पानीपुरी मसाला डाल दिया चाट मसाला भी यहां डाल सकते हो जैसे आप किछा हो तो मैंने जो पुदीन और हरी मिश्ट का जो पेस्ट बनाया था वो भी मैंने डाल दिया थोड़ा जार में थोड़ा सा पानी डाल के उसको ढोके भी आप डाल दीजिए उसमें और ब्लैक सॉल्ट काला नमक सफेद साधा नमक यहां पे आप वाइट बुंदी भी डाल सकते हो खारी बुंदी निम्बू का रस जैसे आपको खटा ज्यादा पसंद होता आप ज्यादा डालिये कम पसंद होता आप कम डालिये अच्छे से मिक्स करके रेडी हो गया पानी पूरी का पानी अब मैं बनाने वाली हुं हिमली की चत्नी उसके लिए चाहिए होगा इंबी को मैंने आधे गंटे के लिए भीगों के रख दिया था इसको अच्छे से हाथों से मैश करके इसका सारा पल्क निकाल लूँगी ताकि कोई भी लंब ना रहे अच्छे से मैश करके जहां पर थोड़ा सा पानी भी आड़ कर सकते हैं फतला करने के लिए व्योंकि इसको बॉइल तो करना ही है अच्छे पर ग्यास पर बीडियम आच पर एमली को बॉइल करेंगे उसमें आप अपने जैसे मैंने सो गराम लिया तो तूफिफ्टी के आसपास मैंने गूब डाला तो आप अपने हिसाब से मीठा पर या जाता कर सकते हैं किसी किसी को बहुत ज्यादा मीठा पसंद होता ह तो ज्यादा गूर्जी डाल सकते हैं कि यहां पर मैं एक चमच चिली पॉडर एक चमच सॉल्ट नमक आप स्वाद अनुसर देज सकते कमिया ज्यादा कर सकते आप काला नमक एक चमच चिंजर पाउडर और बुना हुआ जीरा पॉडर सब एक चमच आप अपके टेस्ट के अनुसर कमिया ज्यादा कर सकते हैं अच्छे से पंदोर मिनिट के लिए आपकी नियाच पर उसको पकने दें यहां पर आप खजूर भी लाज़ दाल सकते हैं अब वाइट बटन है वाइट मतर के लिए चाहिए होगा आप अ ऑगुए ज़िए अ उसमें टो चमच देल डाल दिया एल पच्चे से गरम होने देंगे पर उसमें गोल गरम मसाला को थोड़ा दढ़़बरा कूपके जिसमें इलाइची और लॉंग है दाल चिनी को तो एसे ही डाल देंगे गे गरम मसाला तरकने लगे तो उसमें डाल देंगे दो याज को अच्छा सुनेदर होने तक गोल्डेन ब्राउन होने तक भूणना है गोल्डन ब्राउन हो चुक है मेरा प्यास अव्मेस में बारी कटा हुआ टमाटर डाल दिया जब टमाटर थोड़ा सा नरम होने लगे तभी थीनों मस्ताला थन्या पौडर मेच और मेरा वाइट चना बोईल कर लिया था मैंने राक्तोई भीगो के रख दिया था उसको एक सीटी लगाया फिर धीमी आज पे पंदर मिनिट के लिए मैंने इसको बॉइल किया था तो ना हुआ मसाला मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा गरम पानी डाल के पढ़ाई में उस अब मैं बनाओंगी मैश पोटाटो उसके लिए मैंने पुबला हुआ अलू ले लिया उसको अच्छे से मैश कर दिया अब इसमें मैं थोड़ा रानिया की पत्ति आप टेस्ट रनुसर कमिया जाता कर सकते हैं एक चमज भर के चाक मसाला यहां पर लाल मीच पाउडर भी ड नमक स्वादन उसर यह मैंने काला चना पहले से बॉयल करके रखा था और यह आलू मैश तो बहुत लोग इतोनों को मिक्स करके खाते हैं तो यह हो गया पूरा पानी पूरी का मसाला लेडी पानी पूरी इस लेडी आप अपनी हिसाब से कभी आलू डालिये कभी ब्लैक चन कभी वाइट मतर इमली की चटनी और जल जीरा पानी और आप आनन दीजिए आधी पूरी का